Hello everyone, welcome to RaviAditiClasses. आज की वीडियो का टॉपिक है Monthly Current Affairs, जिसमें हम कवर करेंगे November मंथ के इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने सभी क्वेश्चन बिल्कुल सिलेक्टेड लिए हैं जो आपके एग्जाम में आपको काफ़ी हेल्प करेंगे। तो फ्रेंड, इस कंप्लीट वीडियो को ज़रूर देखिएगा। शुरुआत करते हैं वीडियो के क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। पहला क्वेश्चन है, who has become the new director general of FICCI? Friends, FICCI के नए डायरेक्टर जनरल कौन अपॉइंट हुए हैं? Answer is Arun Chawla. अब बात यहाँ पर देखिए होती है फ्रेंड फिक्की, जिसकी फुल फॉर्म है federation of Indian chambers of commerce and industry. इसकी एस्टेब्लिशमेंट हुई 1927 में, हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में, प्रेसिडेंट है उदय शंकर और अभी डायरेक्टर जनरल बने हैं अरुण चावला। अगला question, who has been honored with the Black Swan Award 2021 for women empowerment? Answer is Renu Gupta. Friends, Renu Gupta को महिला सशक्तिकरण के लिए ब्लैक स्वान अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। कुछ पॉइंट देख लेते हैं, जैसे देखिए उनको ये अवार्ड दिया गया है उनके कंट्रीब्यूशन हो सोसाइटी में चेंज के लिए, चेंज जो वो लेके आई अपने बिजनेस के थ्रू, अपने आइडियाज़ या अपने इनोवेशन के थ्रू जो वो चेंज लेके आई हैं, वो जो उन्होंने कंट्रीब्यूशन दिया है उसके लिए उनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया। इसी टाइम अगर हम करंटली बात करते हैं तो रेनू गुप्ता मैनेजिंग डायरेक्टर हैं red velvet rock global commercial broker LLC Dubai में। तो ध्यान रखिएगा, इनको ब्लैक स्वान अवार्ड से सम्मानित किया गया। क्वेश्चन है, Pawan Kapoor has been appointed as the Indian ambassador to which country? Answer is Russia. Friends, ये रशिया में अपॉइंट किए गए हैं इंडिया की तरफ से, नाम है इनका पवन कपूर। बात करते हैं रशिया की। रशिया देखिए आपको यूरोप और एशिया दोनों कॉन्टिनेंट में मिलेगा। इसकी कैपिटल मॉस्को है, करेंसी रूबल, प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन। जो यूराल माउंटेन्स हैं वो सेपरेट करते हैं एशियन रशिया को फ्रॉम यूरोपियन रशिया, रशिया से, और रशिया की पार्लियामेंट का नाम है ड्यूमा। तो ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आप याद रखें ज़रूर। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, डेयरी सहकार स्कीम को किस राज्य में शुरू किया गया है? फ्रेंड आंसर हो जाएगा यहाँ पे गुजरात। गुजरात की सरकार ने डेयरी सहकार स्कीम को शुरू किया। Union home minister Amit Shah के द्वारा इस स्कीम को लॉन्च किया गया। इसका मेन उद्देश्य ये है कि जो फार्मर्स हैं ना, उनकी इनकम को डबल करना और सेल्फ रिलायंट इंडिया यानी आत्मनिर्भर भारत को बनाना। इस उद्देश्य के साथ इस स्कीम को गुजरात की सरकार ने शुरू किया। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड, देखिए, which word was chosen at the word of the year 2021 of the Oxford Indian dictionary English dictionary? Answer is vax. Sorry for that, यहाँ पे वी ए एक्स वैक्स आपका आ जाएगा, वी ए एक्स।
तो इस शब्द को चुना गया है word of the year 2021 किसके अकॉर्डिंग? ऑक्सफोर्ड इंग्लिश डिक्शनरी के अकॉर्डिंग। इसके बाद है थर्टीथ हुनर हाट प्रोग्राम को भारत की कौन सी सिटी में आयोजित किया जा रहा है? तो इसका जो आयोजन किया गया है फ्रेंड, ये देहरादून और देहरादून की कैपिटल उत्तराखंड में हुनर हाट प्रोग्राम का आयोजन किया गया। इस प्रोग्राम में देखिए ये भी ध्यान रखिएगा, यूनियन मिनिस्टर जो माइनॉरिटी अफेयर के हैं मुख्तार अब्बास नकवी और उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर पुष्कर सिंह धामी, इन दोनों के द्वारा इस प्रोग्राम को इनॉग्रेट किया गया है। तो ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन है देखिए next, which state government has started मुख्यमंत्री, अ, मुख्यमंत्री घसियारी कल्याण योजना। सो ये शुरू किया है फ्रेंड्स उत्तराखंड की सरकार ने। इस योजना के तहत देखिए, इस योजना के तहत किट प्रोवाइड करी जाएगी हर एक, अ, घर में वुमेन्स को, जिसमें टू होए, टू सिकल्स होंगे, एक वाटर बॉटल होगी, टिफ़िन होगा, फूड टिफ़िन, और इस किट की कॉस्ट होगी अराउंड फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़। इससे क्या होगा, उनके काम के बोझ को कम करने में उनको मदद दी जाएगी और इसी को बोला गया है मुख्यमंत्री घसियारी कल्याण योजना। अगला क्वेश्चन है friends, who has authored the book. Book का नेम है John Lang, wanderer of Hindustan, slanderer of Hindustani, lawyer for the Rani. ये बुक फ्रेंड लिखी है अमित रंजन के द्वारा। Answer is option number B. इसके बाद है question, Dinesh K Patnaik has been appointed as a Indian ambassador to which country? Answer is Spain. तो फ्रेंड ये स्पेन में भारत के जो है वो राजदूत अपॉइंट किए गए हैं। तो सिंपली आपको इतना ध्यान रखना है वन लाइनर में। स्पेन आपको मिलेगी यूरोप कॉन्टिनेंट में, इसकी कैपिटल मैड्रिड है, करेंसी है यूरो और प्राइम मिनिस्टर का नेम है पेड्रो सांचेज। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कौन सी स्टेट गवर्नमेंट है जिसने उत्तम बीज पोर्टल, अ, को लॉन्च किया है ताकि फार्मर्स को बेटर क्वालिटी के सीड्स प्रोवाइड किए जा सकें? ये जो स्कीम है फ्रेंड, ये हरियाणा की सरकार ने इसको शुरू किया। इस स्कीम के तहत देखिए आपको बता दिया मैंने कि फार्मर्स को बेटर क्वालिटी सीड्स प्रोवाइड करने के उद्देश्य से, अ, हरियाणा के चीफ मिनिस्टर मनोहर लाल खट्टर जी ने इस, अ, जो पोर्टल है इसको लॉन्च किया है। इसका मेन उद्देश्य है क्वालिटी सीड प्रोवाइड करना फार्मर्स को इन अ ट्रांसपेरेंट मैनर, ताकि वो सारी की सारी चीज़ें सामने देखा हो सके और इससे जो आउटकम आएगा, जो कि आपका रिजल्ट आएगा, उसमें भी बढ़ोतरी मिलेगी अगर फार्मर्स को इस तरीके के अच्छी क्वालिटी के सीड्स दिए जाएंगे। तो ध्यान रखेंगे। अगला question, national tribal dance festival इसको ऑर्गेनाइज कहाँ पे किया गया? तो ये जो फेस्टिवल है इसको छत्तीसगढ़ में ऑर्गेनाइज किया गया। तो फ्रेंड्स आंसर हो जाएगा छत्तीसगढ़। इसको इनॉग्रेट किया है झारखंड के चीफ मिनिस्टर हेमंत सोरेन और छत्तीसगढ़ के चीफ मिनिस्टर भूपेश बघेल ने। तो भूपेश बघेल तो यहाँ के सीएम हैं और गवर्नर हैं अनुसुईया उइके।
क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, देखिए, विच अफ्रीकन कंट्री जिसने डिक्लेयर किया है state of emergency after the insurgents attack. यहाँ पे जो विद्रोहियों का हमला हुआ उसके बाद यहाँ पे इमरजेंसी को डिक्लेयर कर दिया और ये कंट्री कौन सी है? इथियोपिया। सो इथियोपिया में फ्रेंड इस इमरजेंसी को डिक्लेयर किया गया। अगला क्वेश्चन है, where was the world deaf judo championship 2021 held? इस चैंपियनशिप का जो आयोजन है ये पेरिस फ्रांस में किया गया है। फ्रेंड्स आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद है, who has become the third Keralite to be honoured with India's highest honour Khel Ratna award. तो तीसरे केरलवासी कौन बनी है जिनको खेल रत्न पुरस्कार दिया गया है? Answer is P R Sreejesh, जिनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया। राजीव गांधी, देखिए यहाँ पे खेल रत्न की बात आती है तो पहले इसका नाम था राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, बट अब इसका नाम जो हो गया वो मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड कर दिया गया। 2021 में 12 लोगों को खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और सबसे पुराना अगर हम नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड की बात करते हैं तो वो कौन सा है? वो है आपका अर्जुन अवार्ड यानी अर्जुन पुरस्कार। सो ये छोटे पॉइंट ध्यान रखिएगा। अगला question, which has been declared as the new UT bird of the Union Territory of Jammu Kashmir. So Jammu Kashmir का नया केंद्र शासित पक्षी किससे घोषित किया गया है? आंसर is कलिस फीसेंट। तो कलिस फीसेंट को घोषित किया गया है यहाँ पे नया यूटी बर्ड, ये ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, आ सकता है आपके एग्जाम के लिए। क्वेश्चन नेक्स्ट है, देखिए यहाँ पे, Ashneesh Kumar has been appointed as a India ambassador to which country? So friend country का जो नाम हो जाएगा वो है एस्टोनिया। तो अश्नीश कुमार जो हैं वो एस्टोनिया देश में भारत के राजदूत जो है नियुक्त किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेशनल आयुर्वेदा डे ये कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो फ्रेंड्स ये हर साल सेकेंड ऑफ November को सेलिब्रेट किया जाता है नेशनल आयुर्वेदा डे। इसकी थीम है इस बार की आयुर्वेदा फॉर पोषण, और इस बार जो इसका वर्जन यानी एडिशन हुआ है वो सिक्स्थ एडिशन हुआ है। ठीक है, तो जो आयुर्वेदा पर्व है इसको 2 November को सेलिब्रेट किया जाता है। इसके बाद है who has honoured with the Booker Prize 2021। भाई देखो बुकर प्राइज़ किसे मिला है? तो ये मिला है डेमन गेलगेट को। डेमन गेलगेट को उनके नोवेल द प्रॉमिस के लिए बुक्स बुकर प्राइज़ जो है वो उससे इनको सम्मानित किया गया। तो फ्रेंड्स बुक का नाम भी इम्पॉर्टेंट है, कई बार बुक के नाम से पूछ लेते हैं कि किस बुक के लिए उनको बुकर प्राइज़ दिया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which country badminton tournament French Open 2021 was organised? तो इसका आयोजन किस देश में होगा? आंसर हो गया पेरिस, फ्रांस। तो ये जो टूर्नामेंट है इसका आयोजन होगा फ्रेंड पेरिस, फ्रांस में। Next question, who has launched the whistle blower portal to check corruption? तो करप्शन को चेक करने के लिए पोर्टल किसने विकसित किया है? आंसर इज इरडा। अब फ्रेंड यहाँ पर बात कर लेते हैं हम इरडा की, जिसकी फुल फॉर्म है Indian renewable energy development agency limited. इसकी स्थापना 1987 में हुई और इसका जो हेडक्वार्टर है वो आपको मिलेगा न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए हमारे पास, अ, संजय सुधीर ये भी हाल ही में किस देश में इंडिया के एम्बेसडर पद पर अपॉइंट किए गए हैं? तो ये अपॉइंट हो गए हैं यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में। तो फ्रेंड्स आंसर जो हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड देखिए, where was the international seed conference 2021 organised? तो फ्रेंड इसे ऑर्गेनाइज किया गया है रोम, इटली में। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद है in which country the world first antiviral pill molnupiravir, अ, जो है इसको मंजूरी दी है। देखो फ्रेंड्स, इस ये जो, अ, पिल है इसका इलाज कोविड के जो पेशेंट्स में माइल्ड सिम्टम्स हैं उसमें किया जाएगा। तो ब्रिटेन के द्वारा इसको जो है वो मंजूरी दी गई थी और ये पहली एंटीवायरल पिल है जो कि अगेंस्ट कोविड के काम करेगी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है। अगला क्वेश्चन है आईसीसी टी ट्वेंटी बैट्समैन रैंकिंग में कौन सा खिलाड़ी है जिसकी टॉप किया है? तो फ्रेंड बाबर आजम है जिनके द्वारा इस लिस्ट में टॉप किया गया है। तो ये रैंकिंग्स आप लोग एक बार अपडेट ज़रूर कर लें क्योंकि कई बार रैंकिंग्स जो नई नई जारी होती है तो चेंज हो जाती हैं। क्वेश्चन है नेक्स्ट देखिए, कौन से स्टेट की गवर्नमेंट ने जन सेवक और जन स्पंदन स्कीम को शुरू किया? तो फ्रेंड ये जो स्कीम है कर्नाटक की सरकार के द्वारा शुरू की गई। अगर बात करें इन स्कीम्स की तो इनमें देखिए 57 6 जितनी भी सेवाएँ सरकार चला रही हैं उनको घरों तक पहुंचाया जाएगा और इसमें राशन की होम डिलीवरी करी जाएगी, या जैसे आधार कार्ड, उनका, अ, जाति प्रमाण पत्र हो गया, या इनकम का सर्टिफिकेट है, वरिष्ठ नागरिक कार्ड है, स्था-, स्वास्थ्य कार्ड है, ये सारी सारी जो सर्विसेज है वो इसमें शामिल हैं। जन स्पंदन योजना की बात करते हैं तो देखिए कॉल सेंटर है जहाँ पे क-, जो नागरिक हैं, सिटीजन्स हैं, उनकी शिकायतों को दूर करने में मदद मिलेगी। जो भी उनकी समस्याएं आएंगी वो यहाँ पर कॉल के माध्यम से बता सकते हैं। तो इन दोनों स्कीम को लॉन्च किया है कर्नाटक की सरकार ने। इसके बाद है कौन सी कंपनी है जिसने स्टेबलाइज किया है satellite broadband branch Starlink in India? तो friend answer is SpaceX. SpaceX ने भारत में सैटेलाइट के माध्यम से इंटरनेट, इंटरनेट को शुरू करने की घोषणा करी और उन्होंने एक टारगेट भी रखा कि हम 2022 तक 2 लाख, अ, जो टर्मिनल्स हैं ना वहाँ तक ब्रॉडबैंड की सेवाओं को ले जाएंगे। तो ये सारी कौन सी कंपनी ने कहा है? स्पेस एक्स ने।
इसके बाद बुक का नेम है the story of the first civilization from Mesopotamia to the Egypts. ये बुक किसने लिखी है? तो फ्रेंड्स सुभद्र सेन गुप्ता के द्वारा इस बुक को लिखा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है which country has banned foreign exchange, यानी विदेशी मुद्रा पर बैन किसने लगाया है? तो ये बैन अफगानिस्तान के द्वारा लगाया गया है। इसके बाद क्वेश्चन है what is the name of India's first manned maritime expedition, जिसमें सी के डेप्थ में जाकर रिसर्च वगैरह करी जाएगी। इस मिशन का नाम क्या है? तो फ्रेंड इस मिशन का नाम है समुद्रयान। इसी के साथ भारत जो है वो अमेरिका, रूस, जापान, फ्रांस और चीनी इन चाइना, इन्होंने भी अपने अपने मैरीटाइम जो मिशन हैं, एक्सपीडिशन हैं, उनको शुरू कर चुके हैं। ये उसी में अब इंडिया भी शामिल हो गया क्योंकि इंडिया का समुद्रयान इसमें शामिल हो गया। इसके बाद है कौन सी कंट्री है जिसने लॉन्च किया है मिलिट्री कम्युनिकेशन सैटेलाइट और इसका नाम रखा है साइराक्यूज फोर ए। तो बात करते हैं यहाँ पर कि ये कंट्री कौन सी है। तो देखिए ये जो है ये है फ्रांस। फ्रांस के द्वारा ही इसे लॉन्च किया गया है, तो ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने मुख्यमंत्री आवास भू अधिकार स्कीम को शुरू किया और इसके तहत जिन लोगों के पास अपने घर बनाने के लिए पैसे नहीं है, जो नीडी फैमिलीज़ हैं, उनको फ्री में लैंड प्रोवाइड किया जाएगा ताकि वो उस पर अपना घर बना सकें। इस स्कीम को शुरू किया है मध्य प्रदेश की गवर्नमेंट ने। अगला क्वेश्चन देखिए, who has become the new chairman of National Company Law Appellate Tribunal. So नए इसके चेयरमैन कौन अपॉइंट हुए हैं? फ्रेंड्स आंसर हो जाएगा यहाँ पे अशोक भूषण। अशोक भूषण को अपॉइंट किया गया। इसके बाद है the government of which state जिन्होंने द्वारे राशन स्कीम को इनॉग्रेट किया। इस स्कीम को इनॉग्रेट किया है पश्चिम बंगाल की सरकार ने। इसमें क्या होगा देखो कि जो डीलर्स हैं वो जितने भी स्टेट में राशन कार्ड जिनके पास होगा उनके घरों तक जाकर राशन की डिलीवरी करेंगे। ठीक है, तो इसी योजना को बोला गया है दुआरे राशन योजना, जो कि वेस्ट बंगाल की गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया। इसके बाद क्वेश्चन है लिटरेचर की फील्ड में जे सी बी अवार्ड से ये अवार्ड किसने जीता है? तो फ्रेंड्स ये अवार्ड जीता है एम मुकुंदन। अब लिटरेचर की फील्ड में है तो यानी इनकी कोई बुक भी होगी, बिल्कुल दिल्ली आ सोलिलोक्यू ये इनकी बुक का नाम है और इस बुक के लिए उनको जे सी बी अवार्ड दिया गया। इसके बाद है एट विच रेलवे स्टेशन जहाँ पे इंडियन रेलवे ने लॉन्च किया है pod hotel for the first time. So ये स्टेशन कहाँ पे है? ये है मुंबई में। सो, मुंबई में स्टेशन पर पॉड होटल्स को शुरू किया गया है और ये कॉन्सेप्ट आपका कहाँ से आया है? जापान से। इसमें छोटे छोटे केबिन्स होते हैं जहाँ लोगों को रुकने के लिए दिया जाता है।
इसके बाद क्वेश्चन है, कौन सी कंट्री है जिसने लिस्ट ऑफ रिचेस्ट कंट्री यानी सबसे अमीर देशों की जो सूची है उसमें टॉप किया है? तो टॉप किया है भाई किसने? चाइना ने। चाइना के द्वारा ही इस लिस्ट में टॉप किया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, कौन सा इंडियन विलेज है जिसको चूज़ किया गया है at the best tourism village? किसने चूज़ किया है? United Nations World Tourism Organisation ने। तो फ्रेंड ये है पोचमपल्ली जो कि आपको मिलेगा तेलंगाना डिस्ट्रिक्ट में। तो इसको चूज़ किया गया है बेस्ट टूरिज्म विलेज के तौर पर। इसके बाद क्वेश्चन है the disruptor how Vishwanath Pratap Singh shook India, ये बुक किसने लिखी है? तो फ्रेंड्स ये बुक लिखी है देवाशीष मुखर्जी ने। Answer is option number C. Next question है देखिए, where was the India's first grass conservatory inaugurated? इसका जो इनॉग्रेशन किया है वो रानीखेत उत्तराखंड में इसका इनॉग्रेशन किया गया। इसका उद्देश्य ये है देखिए जो ग्रास स्पीशीज़ होती हैं उनके बेनिफिट्स के बारे में लोगों को बताना, कैसे हम उनको संरक्षण दे सकते हैं और उनके ऊपर रिसर्च करना। इस उद्देश्य के साथ ग्रास कंजर्वेटरी को रा-, उत्तराखंड के रानीखेत में इनॉग्रेट किया गया। इसके बाद है सेवनटीन्थ November को जो फ्रीडम फाइटर हैं लाला लाजपत राय जी, इनकी कौन सी पुण्यतिथि मनाई गई है? सो, इनकी पुण्यतिथि हो, इस बार जो हुई वो थी नाइन्टी थर्ड नंबर की। बात करते हैं अगर हम लाला लाजपत राय जी की, तो उनका जन्म हुआ था ट्वेंटी एट्थ ऑफ जनवरी 1865 को और इनकी जो डेथ हो गई थी वो सेवनटीन्थ ऑफ November 1928 को हुई थी लाहौर पाकिस्तान में। इनको पंजाब केसरी के नाम से जानते थे। ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछा जाने वाला है, सो ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी कंट्री है जो होस्ट करेगी कॉप ट्वेंटी एट कॉन्फ्रेंस जो कि 2023 में होगा? तो इसे होस्ट करेगा यूनाइटेड अरब एमिरेट्स। इस बार की अगर हम बात करते हैं जो कॉप कॉप ट्वेंटी सिक्स हुआ, इसको ग्लासगो स्कॉटलैंड में इसका जो है वो हुआ। इसके बाद जो कॉप ट्वेंटी सेवन होगा वो 2022 में होगा। कहाँ पे होगा? इजिप्ट में होगा। और 2023 की जो कॉन्फ्रेंस होगी वो यूएई में होगी। तो सारे वेन्यूज़ ध्यान रखिएगा क्योंकि कोई सा भी पूछ सकते हैं। इसके बाद है सक्सेसफुली रुस्तम टू ड्रोन का सफल परीक्षण किसने किया? फ्रेंड आंसर हो जाएगा यहाँ पे डीआरडीओ। तो डीआरडीओ के द्वारा ही इसका सफल परीक्षण किया गया। नेक्स्ट है question, junior men's hockey world cup 2021 इसको कौन से स्टेट ने होस्ट किया है? तो friend answer is Orissa. Orissa के द्वारा इस वर्ल्ड कप को होस्ट किया गया। अगला क्वेश्चन है, पहला स्टेट इन द कंट्री जिसने ऑपरेट किया है मेट्रो को पांच शहरों में। सो ऐसे करने वाला पहला राज्य जो बन गया है वो उत्तर प्रदेश हो गया है, जहाँ पे जो पांच आप कह लो कि मेट्रोज हैं इनको ऑपरेट किया गया है।
इसके बाद है वर्ल्ड डायबिटीज़ डे यानी विश्व मधुमेह दिवस कब मनाया जाता है? Friend answer is fourteen November. तो फ्रेंड फोर्टीन November को ये जो दिन है वो सेलिब्रेट किया जाता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। Which state जिसने तीन नेशनल अवार्ड जीते हैं फॉर वाइल्ड लाइफ डेस्टिनेशन में, wild life adventure tourist destination और इसके अलावा बेस्ट स्पिरिचुअल प्लेस। तो इन सभी कैटेगरीज में जो नेशनल अवार्ड जीते हैं वो कौन से स्टेट ने जीते हैं? तो फ्रेंड ये जीते हैं उत्तराखंड की सरकार ने। इसके बाद क्वेश्चन है who has become the new brand ambassador of online gaming platform My Eleven Circle? Answer is Mohammed Siraj. तो देखिए मोहम्मद सिराज को, मोहम्मद सिराज जो है वो इसके ब्रांड एम्बेसडर बन गए हैं, जिसका नाम है माई इलेवन सर्कल। इसके बाद है unshackling India how trust and clear choices for economically revival. So ये जो पूरी की पूरी बुक है ना, इस बुक को लिखा किसने है यहाँ पे हमें बताना है। तो दो लोगों ने लिखा है, अजय छिब्बर और सलमान अनीस शोज। तो इन दोनों के द्वारा संयुक्त रूप से इसको लिखा गया। क्वेश्चन नेक्स्ट है, देखिए कौन सी एनिवर्सरी है जो कि एक ऑब्जर्व करी गई है नॉन अलाइंड मूवमेंट की। सो जो गुट निरपेक्ष आंदोलन है इसकी कौन सी वर्षगांठ मनाई गई? तो इसके सिक्सटीथ नंबर की जो वर्षगांठ है उसको जो है वो आप कह लो मनाया गया है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे बढ़ते हैं। Who has been appointed the new director general of Central Industry Security Force? तो कौन बन गए हैं नए director general? Answer is Sheelvardhan Saxena, sorry Sheelvardhan Singh, ये अपॉइंट किए गए। इसके बाद है ग्लोबल ड्रग पॉलिसी इंडेक्स 2021 में कौन सी कंट्री ने टॉप किया है? तो फ्रेंड आंसर हो जाएगा Norway. So global drug policy index में नॉर्वे ने जो है वो इस लिस्ट में टॉप किया है। अगला क्वेश्चन है देखिए, और इसी में देखो पहले प्लेस पर तो नॉर्वे था, सेकंड प्लेस पर न्यूजीलैंड और थर्ड प्लेस पर कौन रहा? पोर्तुगल। तो ये आपको ध्यान रखना है। अगला question, which country has become the 101 यानी 101वां मेंबर बना है इंटरनेशनल सोलर अलायंस का? तो 101वां मेंबर कौन बन गया है? America. Answer is option number B, America is the correct answer. इसके बाद क्वेश्चन है देखिए हमारे पास, कौन सी रैंक आई इंडिया की global climate change performance index में? तो फ्रेंड भारत की जो रैंक रही है वो टेंथ नंबर की रही। इसमें स्टार्टिंग के तो तीन प्लेसेस होते हैं उनको वैकेंट रखा गया। चौथे प्लेस पर जो आप कह लीजिए कंट्री रही है वो स्वीडन रही है। ठीक है फ्रेंड, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कौन से बैंक ने स्टार्ट किया है वीडियो लाइव सर्टिफिकेट सर्विस, जिसमें पेंशनर्स वीडियो कॉल कर सकते हैं और ये सारी सर्विसेज अवेल कर सकते हैं। इसको स्टार्ट किया है एसबीआई यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने। तो फ्रेंड इसको ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन है next, sunrise over Ayodhya nationhood in our names, ये जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो सलमान खुर्शीद के द्वारा इस बुक को लिखा गया है। तो फ्रेंड ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद है in which state Bandhan bank ने अपॉइंट किया है जुबिन गर्ग को अपना ब्रांड एम्बेसडर। तो कौन से राज्य में ये बताना है, तो राज्य का जो नाम है वो है असम। फ्रेंड यहाँ पर सब कुछ देके आप लोगों से बैंक भी पूछ सकते हैं, तो ये छोटी छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपको ज़रूर ध्यान रखनी है। क्वेश्चन नेक्स्ट है, देखिए नई नेवी चीफ ऑफ इंडिया ये किसे बनाया गया है? तो आर हरि कुमार को अपॉइंट किया गया है new navy chief of India. इसके बाद है क्वेश्चन, हाउ मेनी पीपल जिनको पद्म विभूषण जो है वो सम्मानित किया जाएगा बाय द प्रेसिडेंट के द्वारा, तो सात लोगों को दिया जाएगा पद्म विभूषण। वेंट ध्यान रखेंगे कितने लोग हैं, कितने स्टूडेंट्स होंगे, सेवन। तो यहाँ पे देख लीजिए टोटल इस बार जो है वो 141 पद्म अवार्ड्स दिए गए हैं, जिसमें सेवन है पद्म विभूषण, 16 दिए गए हैं पद्म भूषण और 118 दिए गए हैं पद्म, पद्मश्री, सॉरी हाँ पद्मश्री अवार्ड दिए गए हैं इतने। तो देखिए पद्म जो अवार्ड्स होते हैं ना उन तीनों में सबसे जो आपके लिए ऊपर है वो पद्म विभूषण है और इसको सेकंड हाईएस्ट सिविलियन ऑनर कहा जाता है आफ्टर भारत रत्न। ठीक है फ्रेंड, तो ध्यान रखेंगे सात लोगों को इस बार दिया गया। इसके बाद है लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स में कौन सी कंट्री ने टॉप किया। फ्रेंड यहाँ पर बात करते हैं तो गुजरात के द्वारा ही इस लिस्ट में टॉप किया गया है। सो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है which state of India has made the country's first bamboo cricket bat and stump. तो इसको बनाया कितने का किसको दिया गया है? तो आंसर हमने uh, जो यहाँ पे हो गया वो है त्रिपुरा। तो Tripura is the correct answer. Next question है नेशनल कैंसर अवेयरनेस डे ये कब ऑब्जर्व किया जाता है? तो ये सेवेंथ ऑफ November को ऑब्जर्व किया जाता है और इसमें कैंसर के बारे में किस तरीके से हम उससे लड़ सकते हैं, किस तरीके से उसका पता लगा सकते हैं, इसके बारे में जागरूकता जो है वो फैलाई गई। तो ये ध्यान रखेंगे कौन सा है नेशनल कैंसर अवेयरनेस डे जो कि सेवेंथ ऑफ November को सेलिब्रेट हुआ। इसके बाद है which doctorate has been conferred with Aditya Narayan. Aditya Narayan को किस डॉक्टरेट की मानद उपाधि से सम्मानित किया गया? फिर आंसर यहाँ पर हो जाएगा Nelson Mandela Nobel peace prize.
तो आदित्य नारायण को इस प्राइज से। अगला क्वेश्चन है देखिए friends, which police station has been selected as the best police station in India for 2021? तो कौन से पुलिस स्टेशन को बेस्ट पुलिस स्टेशन यहाँ पे चुना गया है? तो फ्रेंड आंसर हो जाएगा सरदार बाजार, सॉरी सदर बाजार पुलिस स्टेशन, जो कि कहाँ पे है? ये है आपका दिल्ली में। तो इसे चुना गया है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा best police station in India. Next question, which state announced to launch of the street project in select spots in 7 district? ये जो स्टे, ये जो अनाउंसमेंट इस प्रोजेक्ट की, ये अनाउंसमेंट करी है केरल की सरकार के द्वारा। तो केरल की सरकार के द्वारा इसे केरल के सात डिस्ट्रिक्ट में जो स्पॉट सिलेक्ट किए गए हैं वहाँ के लिए इस प्रोजेक्ट को शुरू करने की जो है वो अनाउंसमेंट करी है। अगला question, in which state is the world tallest bridge pier being built by the Indian Railways? Answer is Manipur. तो फ्रेंड्स मणिपुर स्टेट में रेलवे के द्वारा दुनिया का सबसे ऊंचा पुल घाट बनाया जा रहा है। सो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि ये वर्ल्ड का टॉलेस्ट ब्रिज पियर है, तो आपके एग्जाम में क्वेश्चन आपका पूछ सकते हैं। अगला क्वेश्चन, विच स्टेट जिसने अप्रूव किया है the proposal to create cyber tehsil? तो साइबर तहसील बनाने के प्रस्ताव को मंजूरी दी गई है फ्रेंड मध्य प्रदेश की सरकार के द्वारा। तो आंसर इज मध्य प्रदेश। अगला क्वेश्चन, इनमें से किसको रिसीव हुआ है यूएसए का prestigious national book award for fiction? ये ध्यान रखिएगा कौन सी कैटेगरी है, ये फिक्शन कैटेगरी है और इस कैटेगरी में जो अवार्ड दिया गया है वो जेसन मोट को दिया है। और अब देखिए बुक अवार्ड है तो इनकी किसी ना किसी बुक के लिए ये मिला होगा, तो इनकी बुक है हेल ऑफ अ बुक। कौन सी बुक है? हेल ऑफ अ बुक, जिसके लिए उनको यूएसए का prestigious national book award for fiction दिया गया है। तो फ्रेंड्स वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ज़रूर ध्यान रखिएगा, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। इसके बाद है इंडिया इंटरनेट गवर्नेंस फोरम को इनॉग्रेट किसने किया? फ्रेंड इसका जो उद्घाटन है वो किया है अश्विनी वैष्णव ने। सो फ्रेंड आंसर हो जाएगा option number A is the correct, B is the correct answer. इसके बाद है which country has become a fully republican country on thirtieth November 2021। तो कौन सा देश है जो यूनाइटेड किंगडम से अलग होकर पूरी तरीके से क्या हो गया है, गणतांत्रिक देश बन गया है? सो उसका नाम है बारबाडोस। तो एक फुल्ली एक तरीके से कहते हैं ना कि फ्री कंट्री बन गई है और यूनाइटेड किंगडम से अलग हो गई, ये भी ध्यान रखिएगा। सो कंट्री का नाम हो जाएगा बारबाडोस। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी कंट्री है जिसने लॉन्च किया है कम्युनिकेशन सैटेलाइट और इसका नाम है जोंगजिंग वन डी? ये सैटेलाइट है फ्रेंड चाइना की। ध्यान रखेंगे चाइना के द्वारा इस सैटेलाइट को लॉन्च किया है। इस सैटेलाइट को मार्च थ्री बी रॉकेट की हेल्प से लॉन्च किया गया। तो इसका नाम ध्यान रखिएगा आप लोग और ज़रूर ध्यान रखेंगे कि कंट्री कौन सी है। अगला क्वेश्चन, इंटरनेशनल टूरिज्म मार्ट 2021 इसका आयोजन कहाँ पे होगा? सो फ्रेंड्स, इसका जो आयोजन होगा वो नागालैंड में होगा। करेक्ट आंसर इज नागालैंड। अगला question, in which country the new dangerous variant of the COVID nineteen virus, जिसको नाम दिया गया है ओमिक्रॉन, ये पाया गया है। तो ये कोविड का एक नया वेरिएंट है जो कि बहुत डेंजरस भी है और ये देखा गया है साउथ अफ्रीका में। So answer is option C. अगला question, what is the rank of India in the new disaster report of SBI? तो एसबीआई की एक नई डिज़ास्टर रिपोर्ट आई है जिसमें भारत की रैंक बतानी है। तो फ्रेंड्स, इसमें जो भारत की रैंक है वो तीसरे नंबर पर है। पहले नंबर की बात करते हैं तो पहले नंबर पर है अमेरिका, सेकंड प्लेस पर कौन सा है चाइना, और थर्ड प्लेस पर है आपका इंडिया। और ये भी ध्यान रखेंगे कि ये डिज़ास्टर रिपोर्ट है जो कि दी है एसबीआई ने। तो एसबीआई से भी पूछ सकते हैं कि ये रिलीज़ किसने करी है इस रिपोर्ट को, ये बताइए। इसके बाद है क्वेश्चन देखिए, which state will form India first cyber tehsil? Sorry for that, दोबारा से क्वेश्चन आ गया, तो आंसर हो गया मध्य प्रदेश। इसके बाद है who has become the new prime minister of Czech Republic? तो चेक गणराज्य के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? फ्रेंड आंसर हो जाएगा पेट्र फियाला। पेट्र फियाला को अपॉइंट किया गया है चेक रिपब्लिक में नया प्राइम मिनिस्टर। अगला question, where has the Indian army organise the military exercise जिसका नेम है दक्षिण शक्ति? इसका आयोजन कहाँ पे किया है? तो इंडिया के द्वारा इसका आयोजन किया गया है जैसलमेर राजस्थान में। तो friend answer is option number D. Next question है, national cadet corps has been celebrated its raising day on twenty eight November. तो इस बार इन्होंने कौन सा अपना स्थापना दिवस मनाया है? फ्रेंड आंसर हो जाएगा सेवेंटी थर्ड। तो आप लोगों से दो तरीके से क्वेश्चन बन सकता है, एक तो ये पूछ सकते हैं कि कौन सा बनाया गया है, और एक ये भी पूछ सकते हैं फ्रेंड कि नेशनल कैडेट कॉर्प्स का जो रेजिंग डे होता है वो होता कब है, तो ट्वेंटी एट्थ ऑफ November को। तो इस तरीके से दोनों तरीके से आप इसको ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, कौन सी कंट्री है जो होस्ट करेगी आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी 2025 की? ये ट्रॉफी होस्ट करेगा पाकिस्तान। फिर आंसर हो जाएगा option number C. Next question है, which has become the most polluted city in the world? अभी आई क्यू एयर की एक रिपोर्ट रिलीज़ हुई है जिसमें रैंकिंग्स के अकॉर्डिंग सबसे ज़्यादा प्रदूषित शहर कौन सा बना है, तो वो बना है फ्रेंड दिल्ली, जो कि इंडिया की राजधानी है। तो देखिए यहाँ पे अलग-अलग जो ऑर्गेनाइजेशन से उनकी रिपोर्ट के अकॉर्डिंग अलग-अलग सिटीज़ होती हैं। आपको ध्यान रखना है कि किसके अकॉर्डिंग कौन सी सिटी को नंबर वन बोला गया। इसी के साथ साथ जो लाहौर पाकिस्तान में जो लाहौर सिटी है उसको सेकंड प्लेस मिला है और बुल्गारिया की सोफिया सिटी को थर्ड प्लेस मिला है। और इसे जारी करता है आई क्यू एयर, जो कि कहाँ की है ऑर्गेनाइजेशन आपके लोग कंपनी है स्विट्ज़रलैंड की। ठीक है फ्रेंड, तो सबसे पॉल्यूटेड सिटी कौन सी है? दिल्ली, इंडिया। इसके बाद है who has become the new chairman of ICC men's cricket committee? Answer is Sourav Ganguly. Friends, Sourav Ganguly को आईसीसी मेंस क्रिकेट कमेटी के अध्यक्ष के रूप में अपॉइंट किया गया है। Next question, the government of which state जिन्होंने इनॉग्रेट किया दुआरे राशन स्कीम। इस स्कीम के तहत देखो घरों तक लोगों के राशन को प्रोवाइड किया जाएगा और ये स्कीम शुरू करी है वेस्ट बंगाल ने, यानी पश्चिम बंगाल की सरकार ने। ठीक है फ्रेंड, इंपॉर्टेंट है, आ सकता है। क्वेश्चन है next, who has won the JCB award 2021 in the field of literature. अब देखो फ्रेंड, यहाँ पे लिटरेचर की बात आती है तो कोई ना कोई एक नोवेल ज़रूर होगा। पहले बात करते हैं किसने जीता है, तो एम मुकुंदन ने ये जो अवार्ड है जेसीबी ये जीता है। अब इनकी कौन सी बुक के लिए इनको ये अवार्ड मिला है, तो दिल्ली आ सोलिलोक्वी, ये इस बुक के लिए इनको अवार्ड दिया गया है। ठीक है, एम मुकुंदन इनका नेम है। अगला question friends, at which railway station जहाँ पे इंडियन रेलवे ने लॉन्च किया है पॉड होटल को पहली बार, तो ये कौन सा स्टेशन है? ये है मुंबई स्टेशन, जहाँ पे रेलवे ने पहली बार पॉड होटल्स को, जिसमें छोटे-छोटे से आपके लोग केबिन्स होते हैं रुकने के लिए, उसको यहाँ पर लॉन्च किया। अगला क्वेश्चन, विच कंट्री जिसने टॉप किया है list of richest country in the world, यानी सबसे अमीर देशों की सूची में कौन सा जो कंट्री है वो सबसे आगे रही है, तो फ्रेंड आंसर हो जाएगा चाइना। चाइना जो है वो इसमें सबसे टॉप पोजीशन पर रही। Next question, which Indian village जिसको चूज़ किया गया है बेस्ट टूरिज्म विलेज के तौर पर United Nations World Tourism Organization ने, तो सिलेक्ट किया है तेलंगाना के पोचमपल्ली को, जो कि बोला गया है कि बेस्ट टूरिज्म विलेज है, किसके अकॉर्डिंग? यूएन के according. Next question, ICC T twenty world cup में प्लेयर ऑफ द सीरीज़ ये किसने जीता है? तो ये जीता है डेविड वार्नर ने। तो फ्रेंड ध्यान रखेंगे, डेविड वार्नर ने इस बार प्लेयर ऑफ द सीरीज़ का टाइटल जीता है।
अगला question, who has won the title of Sao Paulo Grand Prix 2021? तो देखो ये भी एक ग्रैंड प्रिक्स है और पहले इसको ब्राज़ीलियन ग्रैंड प्रिक्स कहा जाता था, अभी इसका नाम है साओ पाउलो ग्रैंड प्रिक्स। ये जीती है लुइस हैमिल्टन ने। तो friend answer is option B. अगला क्वेश्चन, इंडिया का पहला फूड सिक्योरिटी म्यूजियम ये कौन से स्टेट में खोला जाएगा? तो ये खुलेगा फ्रेंड तमिलनाडु के तंजावुर में। तो ध्यान रखेंगे कहाँ ये क्या है, इंडिया का पहला food security museum. Next question, Wangala festival ये कौन से स्टेट में मनाया गया? तो फ्रेंड वांगला जो उत्सव है ये सेलिब्रेट किया जाता है मेघालय में। इसको हंड्रेड ड्रम्स फेस्टिवल भी कहते हैं या फिर हिंदी में बोल लीजिए सौ ड्रम का त्यौहार भी इसे कहा जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट, तो फेस्टिवल से डायरेक्ट भी क्वेश्चन बन सकता है, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन है next, who has become the new brand ambassador of kid footwear brand जिसका नेम है प्लेटो। तो इसके अभी ब्रांड एम्बेसडर बनी है friend Rahul Dravid. Answer is option number C. इसके बाद है question, who has become the next head of national cricket committee academy. तो इसके जो अगले प्रमुख बनी है वो बन गए हैं बी बी एस लक्ष्मण। तो ध्यान रखेंगे जो नेशनल क्रिकेट अकेडमी है उसके नेक्स्ट हेड बनी है बी बी एस लक्ष्मण। अगला question, who has been awarded the Nelson Mandela Nobel Peace Prize 2021? तो इस प्राइज से सम्मानित किया गया है फ्रेंड अजय शर्मा को। Answer is option number C. अगला क्वेश्चन है, who has become the seventh Indian boxer, यानी सातवें इंडियन बॉक्सर कौन बने हैं जिन्होंने वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप में मेडल जीता है? तो इनका नाम बताना है फ्रेंड्स, इसका इनका जो नाम है वो है अभय सॉरी आकाश कुमार, जो कि सातवें बॉक्सर बने जिन्होंने इस चैंपियनशिप को जीता है। Next question, Sanjay Bhattacharya has been appointed as a new ambassador of India to which country? तो ये किस देश में भारत के नए राजदूत नियुक्त हुए हैं? Answer is Switzerland. तो फ्रेंड ध्यान रखेंगे स्विट्ज़रलैंड में कौन अपॉइंट किए गए हैं? संजय भट्टाचार्य। अगला क्वेश्चन है, from which country will the idol of Maa Annapurna stolen from the temple of Kashi hundred years ago be brought back? तो कौन से देश से सौ साल पहले की जो प्रतिमा है माँ अन्नपूर्णा की वो चोरी हो गई थी, उस प्रतिमा को वापस किया गया है? तो फ्रेंड आंसर हो जाएगा यहाँ पे कनाडा। तो कनाडा देश में ये रखी थी जहाँ से इसे वापस किया गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के चीफ मिनिस्टर मनोहर लाल खट्टर ने एक बुक को रिलीज़ किया और इस बुक का नाम है मॉडर्न इंडिया। ये जो बुक है, who has written this book? Friend answer is Poonam Dalal Dahiya. So friend Poonam Dalal Dahiya के द्वारा ही जो है वो इस बुक को लिखा गया है और इस बुक को रिलीज़ भी किसने किया है ये भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी कंट्री है जिसने वर्ल्ड की पहली अर्थ साइंस सैटेलाइट जिसको नाम दिया है गुआंगमू, इसे लॉन्च किया है? तो friend answer is China. China का जो लॉन्ग मार्च रॉकेट है, लॉन्ग मार्च, उसी का ये थ्री नाइन्टी फिफ्थ मिशन है और इस मिशन का जो नाम है वो है गुआंगबू मिशन। अगला क्वेश्चन क्या है देखिए, विच कंट्री जिसने होस्ट किया है वन ग्लोबल वियतनाम समिट 2021। तो ये जो समिट है ये पेरिस फ्रांस में इसका जो है वो इसकी फ्रांस जो है वो इसकी मेज़बानी करेगा। सो फ्रेंड इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which birth anniversary of the great Indian scientist sir Chandrasekhar Venkata Raman is celebrated. तो फ्रेंड यहाँ पर हमें ये बताना है कि जो सर चंद्रशेखर वेंकट रमन है उनकी कौन सी जयंती अभी मनाई गई है इस बार। तो इस बार उनकी वन थर्टी थर्ड नंबर की जो जयंती है वो सेलिब्रेट करी गई है, ये आपको ध्यान रखना है। और सी वी रमन जो थे वो पहले भारतीय थे जिनको फिज़िक्स के क्षेत्र में नोबेल प्राइज़ भी दिया गया था। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद क्वेश्चन है, याहू ने अपनी सर्विसेज को कौन सी कंट्री में कम्प्लीटली स्टॉप कर दिया? तो फ्रेंड आंसर आपके सामने है, चाइना के द्वारा ही अपनी जो सर्विसेज हैं उसको स्टॉप किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, one sun one world one grid, ये जो इनिशिएटिव है इस इनिशिएटिव को लॉन्च किसने किया है? Friend both A and B यानी नरेंद्र मोदी और बोरिस जॉनसन, इन दोनों ने इस इनिशिएटिव को लॉन्च किया। Next question, the sage with two horns, ये जो बुक है ना, ये बुक किसने लिखी है? तो फ्रेंड्स ये जो बुक है वो लिखी है सुधा मूर्ति ने। तो इस तरीके से आप लोग डायरेक्टली ज़रूर ध्यान रखें। इसके बाद है, where has prime minister Modi ji ने अनवील किया है समाधि और एक स्टैचू किसका? श्री आदि शंकराचार्य जी का। ये जो समाधि है, स्टैचू है, इसको डिस्कवर किया गया है केदारनाथ में। सो फ्रेंड आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, रोलेक्स पेरिस मास्टर्स 2021, इसका जो टाइटल है वो किसने जीता है? आ, ये जो रोलेक्स पेरिस का टाइटल है फ्रेंड, ये नोवाक जोकोविच ने जीता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ध्यान रखिएगा। इसके बाद है पहला open air rooftop drive in movie theatre, इसको इंडिया में इनॉग्रेट किया कहाँ पर? तो स्टेट या आप कह लो जगह है वो मुंबई, महाराष्ट्र। तो फ्रेंड आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी फर्स्ट नंबर के चेस ग्रैंड मास्टर कौन बन गए हैं? देखिए तो ये ग्रैंड मास्टर ध्यान रखिएगा, ज़रूर आगे के पूछे जाते हैं। सो इकहत्तरवें नंबर के जो बने हैं थे वो है संकल्प गुप्ता। तो ये ध्यान रखिएगा क्वेश्चन। तो फ्रेंड ये थे हमारे सारे के सारे Monthly जो इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन हैं। आप लोगों से मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much watching this session.